Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Keystone Realtors की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है, इनकम 826 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 533 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 357.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस कंपनी का 781.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 520.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 271 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 44 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 42 करोड़ का इस बार ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर 33.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 25 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 30.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 29.8 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 74 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 2.68 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइज अगर देखा जाए तो कंपनी का प्रॉफिट जो है ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है, क्योंकि एक्सपेंस बहुत ज़्यादा किया गया और ये एक्सपेंस हुआ है गाइज मैं इन्वेंट्री में 277.7 करोड़ का ईयर ऑन ईयर में देख सकते हैं बहुत ज़्यादा हुआ है। अगर हम फिनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 2275.6 करोड़ का और 23 में 724.9 करोड़ का। 23 से इनकम में इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ 216 करोड़ का और 23 में 622.4 करोड़ का एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार का है 144.4 करोड़ का, 23 में 107.7 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 111 करोड़ का, 23 में 79.5 करोड़ का इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 9.82 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंसोलिडेटेड अगर देखा जाए तो एवरेज रिजल्ट पेश किया, क्योंकि ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट आई एक्सपेंसेस ज़्यादा होने की वजह से। लेकिन अगर हम बात करें गाइस कंपनी के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट का, इनकम में 162.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 95 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 322 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है 133.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 85 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 221.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है इनकम के अकॉर्डिंग। इनकम डाउन है, स्टैंड अलोन देखिएगा तो कोई ईयर ऑन ईयर के इनकम में डाउन है, बट कंसोलिडेटेड का इनकम में इंक्रीज था, लेकिन प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 29 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 100.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 22 3.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 71.8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। EPS two point zero five rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाएगा तो एवरेज है, क्योंकि कंपनी उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया। यहाँ पे ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट आई है, इसलिए कंपनी का एवरेज रिजल्ट पेश किया है। शेयर की बात करें सिक्स हंड्रेड एटी वन रुपीज़ पे ट्रेड कर रही है और कंपनी का रिजल्ट आते ही गाइस बहुत बुरी तरह से क्रैश किया, टू पॉइंट थ्री परसेंट का क्रैश किया। गाइस रिजल्ट कंपनी का दो बजे के अराउंड आया है और क्रैश करने के बाद वापस से कंपनी रिकवर किया। लेकिन गाइस अगर हम यहाँ पे वन वीक की बात करें तो फोर परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है, थ्री मंथ में थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट का और सिक्स मंथ में ट्वेंटी टू परसेंट की प्रॉफिट है। तो अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो आप इसमें थोड़ा बहुत इसमें एंट्री कर सकते हैं। लेकिन गाइस अगर आप इसमें होल्ड करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के उसको होल्ड भी कर सकते हैं। बस ईयर ऑन की जो प्रॉफिट में डाउन थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।